सबी को जैंद दोस्तों आप सबी का हर्दिक सोगत है तो आज हम आपके लिए एक जबर्दस वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आप देखेंगे पाकिसान की तरफ से आर्जु काजमी को और भारत की तरफ से जानिमानी पतरकार अधीतित त्यागी को तो ये वीडियो बहुत इ हमें चीफ रह चुके हैं बाजवास साब उन्हों ने तो कहा था कि हम चाते हैं के टर्म्स बेतर हों और एक साइट पर दस साल के लिए रग दिया जाए कश्मीर को इसके लावा भी रिसनली भी आ आइम शूर कि आप कुछना कुछ मीडिया को फॉलो करती होंगी पाकिस्ता नहीं है तो इसके संगी बात उन्होंने की कैसलिए हम जो हैं तर्म को बहतर करना चाहरें तो यह दो तरह की बाते आपके ख्याल से क्यों चल रहे हैं तरह कुछ और के पहले के आर्मी चीफ पर बारे में और इस वक्त डीजिया स्प्याइब को लिए अलग बात करने यह मु कि जब शामती की बात की जाती है, मनचैन की बात की जाती है, तो मुझे याद है, जिसके लिए प्राइम मिनिस्टर मोदी को बहुत गाली घर पर पड़ी थी, ये चले गए थे नवाच शरीश को यहाँ पर उस समय के जो बाइं मिनीस्टि थे उसके बाद काफी क्रिटिसिजाम हम में लानाया बार जब इस तरह की बाते होती हैं तो लोग कहते हैं कि आप क्यूं चले गए थे ये बशन मंदिर वह अपर क्यों गए थे तो कुझ पाकिस्तान थे पिश्वर्टे सदूरल का अपनी पॉलिटिक्स को देखें अपनी फॉज दू को देखें तो अगर मैं हिंडिएन आंप पोसिल्हाई और पाकिस्तान की फॉज का कमरें करों तो comparison not in the sense of कि दोनों की strength किया है, लेकिन वजूद, existence पर बात करूँ और दोनों की दखल अंदाजी की बात करूँ तो आपकी पॉज का जो track record है I'm sorry to say, लेकिन बहुत खराब है आपके मुल्क के लिहाज से भी मैं कहा रही हूँ तो आप एक तरफ बात करने लगते हैं कि आप बात्चीत करेंगे, बात्चीत की बात और फिर दूसरी तरफ होता है घात जैसे मैं एक्जांपल दूँगी आपके विदेश मंत्री बिलावल गुटोजरदारी इंडिया आएंगे अगर आप हमला करेंगे तो हम बात नहीं करेंगे ना लेकिन उसमें स्टेट इंवाल्व है ये तो अभी तक साबित नहीं हुआ वो तो एक अलग एक गृप किसी का कहा जा रहा है जिन्होंने जिमेदारी लिए कि हाँ जी रिस्पॉंसिब्लिटी उन्होंने उठा लिए लेकिन ये कि उसमें पाकिस्तान की स्टेट इंवाल्व है ये चीज़ तो अभी सामने नहीं आई है तो इसलिए उसके ओपर तो बात की जा सकती है या आपको लगता है नहीं सकती बात देगे आर्जू जब तक टेरोरिजम की बात होगी ये इस ये कहना बहुत मतलब मुझे लगता है अगर मैं ये कहने लगूं की पाकिस्तानी स्टेट की इंवॉल्वमेंट के बिना कोई elements जो operate कर रहे हैं पाकिस्तान से they can carry out an attack on India or in India I really don't buy that I don't believe that और खासतोर पे ये देखते हुए भी कि जिस तरह की हम लोगों की history रही है और history में बहुत सारी learnings और सबक होते हैं क्या ये किसी से चिपा है आपके यहाँ पर किस तरह से statements आए हैं इंडिया जब से इंडिया को G20 के जिक्ष्टा मिली है क्या किसी से चिपा है कि पाकिस्तान लगातार बार बार एक ही राग अलाप रहे 2019 5th August 2019 के बाद से आपके तमाम चाहिए इमरान खान हो चाहिए शाबाज शरीफ हो चाहिए आपके दूसरे पाकिस्तान चलाता है इससे कोई इंकार नहीं कर सकता और यह तो कोई बिल्कुल भी नहीं मानेगा कि पाकिस्तानी स्टेट की involvement के बिना आपकी एजन्सी की involvement के बिना भारत में कोई आपके यहां पर बैटे हुए अटाक को अंजाम दे सकते हैं तो यह तो बिल्कुली मतलब ऐसे होगा कि आप हम डिनायल में चले जाएं यह मैं अक्सर कहते हूं कि पाकिस्तान के बिल्कुली मतलब ऐसे होगा के बिलावन भुटो जो हैं वह इंडिया जाएं और इंडिया के साथ किसी किसम की बात्चीत हो वैसे तो जिसके सम के स्टेटमेंट उन्होंने पहले दिये थे चाहें वह प्राइमिनिस्टर बारे में हो या पर डॉक्टर जैश में भी लोगों ने उनको काफी कुछ कहा के गलत कहा है उन्होंने सरा बात नहीं करनी चाहिए थी लेकिन फिर भी कुछ लोग रोकने की कोशिश तो कर ही रहे होंगे तो आपको नहीं लगता कि वो भी एक रिजन हो सकता है लेकिन आर्जू आप मुझे बहुत बेसिक सी बात बात और घात दोनों एक साथ नहीं हो सकते ना गोली और बोली दोनों साथ नहीं हो सकते ना अगर आपके घर में कोई बैठा है और वो मेरे घर पर पत्थर फेक रहा है या मेरे घर पर गोली चला रहा है तो मैं यह नहीं बोल सकती ना कि आर्जू काजमी को नहीं पता कि मे और आप उस जवाब देही से यह कहा कि पल्ला नहीं मुझे नहीं पता पता नहीं कहां से हो गया नहीं यह लोग चाहते नहीं हम बात करें तो फिर तो आप मुझसे यह भी कह रहा है कि आप मेरे से करें मैं आपसे बात क्या करूं फिर अगर आप मेरे गर पर गोली चलाने वाले को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, अगर मैं उस गोली चलाने वाले का हिसाब करूं लेकिन अभी था कि इंडियन गवर्मिंट की तरफ से कुछ कहां नहीं गिया है लेकिन बाररहीघ इसके ओपर जरूर स्ट्रिक्ली काम उना चाहिये अगर हम बात करते हैं हिस्ट्री की तो हिस्ट्री के नाम से कहते ही हम एक शक्स जहन में आते हैं और वो है तारिक फते और तारिक फते सहाब का आप जानती है कि एक दो दिन पहले जिस तारीके से मतब उनकी डेथ हुई है और कैंसर के पेशिंट थे वो लेकिन बाराल मैं तो यह समझती हूं कि हमेशा वो हमारे साथ रहेंगे उनकी कहीं भी बाते उनकी बुक्स और सब कु सबसे पहले तो आर्जु आई रिली प्रेय तो गौड तरी रेस्ट इन पीस और दूसरा मैंने उनकी बेटी नताशा है नताशा फते हुन्हें भी जो मेसेज किया था उसमें यह लिखा था की तारिक साब हैस जस्ट मार्श डान लेकिन वो जो उनके आप भी मेरे के शोज म को आईना दिखाने वाली एक शक्सियत जिसे किसी तरह का प्रोगेंड़ा और लाइज जो है वो बरगला नहीं पाए तो ही मेरे लिए वो एक ऐसे व्यक्ति हैं जिसको अंग्रेजी में करते हैं यह उनकुछ लोगों में से होगी जोने उनकी बीमारी के बारे में सुछती ह अधियों के साथ और मुझे मैं शायद उनकुछ लोगों में से होगी जने उनकी बीमारी के बारे में सबसे पहले पता चला और वो पता भी कैसे चला कि अगए पोइंसिदेंस था कि उनके फोन से मुझे एक बार कॉल आया बश्बा के कोई साड़े चार बजे का वजे का व तो उन्होंने का कि मैंने का तारिक साब आपने कोन किया तो बोले कि नहीं मैंने तो कोन नहीं किया तो मैंने बोले कि नहीं मैंने तो कोन नहीं किया तो मैंने बोले कि मुझे बोले कि अरे नहीं वो गलती से हो गया होगा तो वो मुझे हमेशा अधिया बुलाते थे अधिय तो बोले कि अधितिया गलती से हुआ होगा शायद तुम्हें का और आप कैसे हैं तुरह ने बोला कि नहीं अभी प्रॉब्लम्स हैं और यह तोल्ड में अभाव इस प्रॉगल्स और जो चैलिंजेश चुनॉटिया उनके सामने आ रही थी और जो उनको प्रॉब्लम थी और आज मुझे एक मैं बहुत जादा दुखी हूं लेकिन मुझे एक बात का यह सुखून है कि बीटे कुछ महीनों मे पर्सनल जो रापता होता है वो थोड़ा जादा हुआ क्योंकि मैं उन्हें हमेशा बोलती थी कि अगर आपको कभी जरूरत हो तो नताशा ना हो तो यू किन कॉल मी आफ एलिंग पैरेंट फिल्स और वो हमारी बीच उस तरह के इंटरक्शन पर पर काफी हुए तो इस बात अगर पाकिसान में अगर किसी को गदार का टाइटल ना मिले तो फिर हम उसमें शक करते हैं कि इसका मतलब ये काम ठीक नहीं करा इसलिए कि सभी को मिल चुका है मुझ समयर्ट तो इसलिए वो हम लग उसको फिर बड़ा प्रॉब्ली हम उसे लेते हैं तो इसलिए हमें कोई परिशानी नहीं है ताइक जो बोला रहा कि हम इस टाइटल को बहुत ही प्राउडली वेर करते हैं तो एक और इंट्रेस्टिंग स्टोरी है तारिक साब से जुड़ी हुई क् इसलिए तारिक साब किसी नहीं पताया की फुछ लोग मुझे टारगेट कर रहें। और मेरे खिलाफ यह लास्टिया कि बात है वह मैंने उन्हें का वह मैंसेज बड़ा संहाल के रख वा है तो नहीं मुझे प्रागेट किया जारा है तो सकता है मेरे खिलाफ एर तो उनका म It is a feather in your cap. So wear it like Maharani. So he was always very encouraging. And I'd say the same for you that you have been, I really like being on your show and I have always enjoyed you being on my show. So today you have turned your tables, the role reversal. I'm in your show today. But it's very interesting and thank you so much. I really appreciate this. Thank you so much Aditi. And I hope that we will be doing time to time. Just like you have got time and we will be talking about Pakistan and Bharat. Thank you so much. So kind of you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. So friends, I appreciate you that this video will be very much. For watching such a large answers and interesting videos, you can join us. If you are new to subscribe, subscribe कर दें, ताकि हम आपके लिए ऐसी latest or interesting videos लाते रहें. तो अगली वीडियो तक आप अपना ध्यान रखिए, जल्द मिलेंगे. जय हिंद, जय भारत.